हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं धर्मेश्वर और आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे मैथ का सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव, और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है क्योंकि अब की बार प्रोबेबिलिटी से चार पांच क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को दबाएं। आइए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। तो मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है, यदि ई कोई घटना हो तब P E plus P E not का मान होगा, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी वन आंसर होगा। क्वेश्चन दो का बात करेंगे हम, तो क्वेश्चन दो है, कह रहा है कि किसी घटना की प्रायिकता नहीं होती है, यानी दो का राइट आंसर होगा हमारा सी, यानी माइनस में जो होता है प्रायिकता नहीं होती है, तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन के बात करेंगे कि किसी निश्चित घटना की प्रायिकता होती है, ये बहुत बात पूछा है क्वेश्चन, तो थ्री का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी वन होता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन फोर के बात करेंगे हम कि निम्न में से किसी घटना की प्रायिकता नहीं होती है, यानी फोर नंबर क्वेश्चन जो है तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी माइनस, यानी माइनस फोर जो फाइव है ये माइनस में नहीं होता है, याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर पाँच का बात करेंगे, किसी घटना की प्रायिकता नहीं होती है, इनमें से कौन होगा, तो फाइव का ऑप्शन होगा डी यानी माइनस वन राइट आंसर होगा। अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप बना देंगे। बात करेंगे सिक्स नंबर क्वेश्चन का, तो कह निम्न में से कौन सी संख्या किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है, तो इसमें से कौन नहीं हो सकती है, तो सिक्स का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी माइनस फिफ्टीन। अगले क्वेश्चन के बात करेंगे हम, एक पासा को फेंकने पर तीन पाने की प्रायिकता है क्या है, तो मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन सेवन का ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, यानी वन बाई सिक्स, यानी पासा में वन टू सिक्स होता है, तो जो भी नंबर आएगा तो थ्री जो होगा एक ही नंबर होगा, तो one by six, number of event by number of total event. Okay, question number आठ के बात करेंगे हम, एक पासा फेंकने पर एक अभाज्य संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता क्या होती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो एट का मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी वन बाई टू होगा। बात करेंगे हम क्वेश्चन नाइन का कि दो पासे को एक साथ फेंकने पर दोनों पर समान संख्या आने की प्रायिकता क्या होगी, तो नाइन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी यानी वन बाई सिक्स होगा, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बात करेंगे हम क्वेश्चन टेन का कि एक सिक्कों को एक बार उछालने पर चित पाने की प्रायिकता क्या है, तो मेरा राइट आंसर होगा टेन का ऑप्शन सी यानी वन बाई टू होगा। ये भी बहुत बार पेपर में पूछा, इसलिए बहुत एक बार इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है, तो इस कृपया ध्यान दें इस पे। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि एक सिक्के उछालने में दो घट दो पट पाने की प्रायिकता है, तो मेरा राइट आंसर होगा इलेवन का option number C right answer होगा वन बाई एट होगा।
अगले क्वेश्चन को हम देखेंगे कि अगला क्वेश्चन है हमारा कि बावन पत्तों की अच्छी तरह फेंटी गई गड्डी से एक पाता निकाला जाता है तो एक इक्का प्राप्त होने की प्रायिकता होगा। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है ताश से रिलेटेड क्वेश्चन। तो ट्वेल्व का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी यानी फोर बाई थर्टीन। याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बात करेंगे अगले क्वेश्चन का। तो अगला क्वेश्चन है कि ताश के बावन पत्तों की अच्छी तरह फेंटी गई गड्डी से एक पाता निकाला जाता है तो एक तस्वीर वाला प्राप्त होने की क्या प्रायिकता है। तो थर्टीन का मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी थ्री बाई थर्टीन। याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक बार पूछने के बहुत चांस है। अगला क्वेश्चन है कि एक लॉटरी में आठ पुरस्कार हैं और सोलह खाली है तो एक पुरस्कार पाने की प्रायिकता क्या है, ये भी आ सकता है क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फोर्टीन का मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। ओके, तो राइट आंसर होगा यानी फोर्टीन का जो फोर्टीन का मेरा थर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन है थ्री बाई थर्टीन। अब अगला क्वेश्चन है एक चौदह नंबर, एक लॉटरी में आठ पुरस्कार हैं और सोलह खाली है तो एक पुरस्कार पाने की प्रायिकता क्या होगी। तो चौदह का राइट आंसर ऑप्शन बी यानी वन बाई थ्री होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम। अगला क्वेश्चन है कि बीस टिकटों जिन पर क्रमशः संख्याएं एक दो तीन डॉट डॉट बीस लिखी हैं में से यादृच्छिक एक टिकट निकाला जाता है, टिकट पर पाँच के गुणज की संख्या होने की प्रायिकता क्या, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पंद्रह का मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी one by five right answer होगा। अगले क्वेश्चन के बात करेंगे हम। एक थैले में आठ लाल, दो काली और एवं पांच सफेद गेंद है। एक थैले या दृश्य निकाला जाता है, एक गेंद या दृश्य निकाला जाता है, उस गेंद के काला न होने की प्रायिकता क्या होगा। तो काला की संख्या कितना है दो, तो मेरा राइट आंसर होगा यानी सिक्सटीन का राइट आंसर मेरा होगा ऑप्शन बी यानी थर्टीन बाई फिफ्टीन यानी बी होगा। ओ सॉरी, यानी क्वेश्चन नंबर कितना है थर्टीन बाई फिफ्टीन यानी काली संख्या है जो सॉरी दो काले हैं, आठ और दो दस हो गया आ पंद्रह यानी ऑप्शन ए राइट आंसर होगा यानी दो बाई दो बाटना पंद्रह राइट आंसर होगा। यानी काला न होने की प्रायिकता, सॉरी काला न होने की प्रायिकता तो इसे माइनस करना पड़ता है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी थर्टीन बाई फिफ्टीन। अगले क्वेश्चन देखेंगे हम। एक थैले में तीन बल्ले उजले, तीन फोर लाल, सत्रह नंबर क्वेश्चन की बात कर रहे हैं हम। एक थैले में तीन उजले गेंद, चार लाल और पांच काली गेंदे हैं, या दृश्य एक गेंद निकाला जाता है तो निकाले गए गेंद न काला और न उजला होने की प्रायिकता कौन है। तो ये राइट आंसर होगा सत्रह का हमारा, यानी ये सत्रह का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा यानी वन बाई थ्री।
अगला क्वेश्चन देखेंगे कि इसमें इस पासे पर जिस पर A B C D E F अंकित हैं को एक बार फेंका जाता है तो ये प्राप्त होने की प्रायिकता क्या होगा? तो अठारह का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए यानी वन बाई सिक्स। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है हमारा कि एक सिक्का को उछालने पर पट आने की प्रायिकता होती है। एक सिक्का को उछालने पर पट आने की प्रायिकता होती है तो राइट आंसर होगा उन्नीस का, यानी उन्नीस का मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी वन बाई टू। अगला क्वेश्चन है बीस के कि तीन सही सिक्के उछाले जाते हैं, तीन सही सिक्के उछाले जाते हैं, कम से कम दो हेड आने की प्रायिकता है, यानी बीस का मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी वन बाई टू। अगला क्वेश्चन है कि एक साथ दो पासों को उछालने पर प्राप्त संख्याओं का जोड़ सात होने की प्रायिकता क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इक्कीस नंबर का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी वन बाई सिक्स। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन सी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है? तो इसमें से कौन सी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है? तो ट्वेंटी टू का अब मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी वन पॉइंट वन। क्वेश्चन कह रहा है निम्न कौन सी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है? तो वन पॉइंट वन नहीं हो सकती है, ये राइट आंसर होगा क्योंकि इसमें माइनस नहीं दिया है, लेकिन माइनस देना चाहिए, यही माइनस देना चाहिए, ऑप्शन हो सकता है रॉन्ग है। अगले क्वेश्चन के देखेंगे, एक साथ दो सिक्कों को उछालने पर कम से कम एक हेड आने की प्रायिकता है, तो तेईस का मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन डी यानी two three by four right answer है। चौबीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम। चौबीस नंबर क्वेश्चन के एक थैले में छः काले तथा आठ उजले गेंद हैं, कोई गेंद आकस्मिक रूप से निकाला गया है, इस गेंद के उजला होने की प्रायिकता क्या है? तो राइट आंसर होगा चौबीस का मेरा ऑप्शन डी यानी बी, सॉरी चौबीस का ऑप्शन बी जो है वन फोर बाई सेवन, ये राइट आंसर होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन के बात करेंगे हम। अगला क्वेश्चन है कि एक थैले में छः काले आठ उजले गेंद हैं, कोई गेंद आकस्मिक रूप से निकाला गया, इस गेंद के उजला होने की प्रायिकता क्या है? तो चौबीस का मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी फोर बाई सेवन। पच्चीस नंबर क्वेश्चन के बात करेंगे हम, निम्न में से कौन सी घटना किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है? इसमें घटना की प्रायिकता कौन नहीं हो सकती है? तो पच्चीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी थ्री पॉइंट फाइव। तो मुझे उम्मीद है कि ये माइनस में होगा, तो यहाँ पे ऑप्शन राइट इसलिए कह रहे हैं कि ये माइनस में होना चाहिए, हाँ, माइनस में हो तभी फिंगर प्रिंट कोई मिस्टेक हो सकता है। अगले क्वेश्चन को देखते हैं।
किसी घटना ई के लिए निम्न कौन सही है? यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 26 का मेरा राइट आंसर होगा, 26 का ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, यानी 0.5। एक 26 का ऑप्शन नंबर सी यानी P is equal to one होता है। Okay, P is equal to one, P E is equal to one. सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, एक असंभव घटना होती है प्रायिकता, असंभव घटना की प्रायिकता क्या होती है? जीरो होती है। ऑप्शन ए राइट आंसर है। 28 का हम क्वेश्चन देखेंगे कि 28 के बात करें किसी घटना की प्रायिकता अधिकतम मान होता है तो एक होता है, ये राइट आंसर है, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे ही अगले वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। हमारे तरफ से बहुत thank you, thank you so much all of you.